Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से डिस्कशन में, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के टेलीग्राम पे लगातार मैसेज आ रहे थे, इंस्टा पे मैसेज कर रहे थे और हमारे हेल्पलाइन नंबर पर भी यही चीज पूछ रहे थे कि सर रिजल्ट्स आ चुका है, परसेंटाइल हमें मिल चुके हैं, अब बहुत जल्दी कॉलेजेस के एडमिशन का फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, कैप राउंड स्टार्ट हो जाएगा, तो हमें सर ये बताइए कि हमें कौन सा ब्रांच लेना चाहिए या कौन से कॉलेज को सिलेक्ट करना चाहिए। देखो अपने अपने पर्सनल के हिसाब से आप नो डाउट आप कॉलेज प्रीफर कर रहे होंगे, लेकिन साथ में आप ये भी देख रहे होंगे यार कौन से ब्रांच में मैं जाऊं। अब मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहूंगा, क्योंकि जो एक कंसेप्ट होता है माइंड में कि सी एस I T बहुत अच्छा है या सी एस I T में ही सिर्फ स्कोप है, तो पहले वो मिथ अपने माइंड से निकाल दो। आप ये देखो कि आपको किसमें इंटरेस्ट है। अगर आपको लग रहा है कि यार मुझे डिजाइनिंग करने में मजा आता है, मुझे जो ब्रिज होते हैं वो बनाने में मजा आता है, मुझे बिल्डिंग बनाने में मजा आता है, तो आप सी एस करके क्या करेंगे? आपको आपकी जो स्किल्स है वो वहां पर काम ही नहीं आएगी। अगर आपको उस चीज़ों में इंटरेस्ट है तो आप प्रोग्रामिंग नहीं कर पाएंगे। आप भले ही प्रोग्रामिंग वाले फील्ड में जाएंगे, कॉलेज आपने सेलेक्ट कर लिया, आपने सी एस ब्रांच ले लिया, लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट नहीं रहेगा तो प्रोग्रामिंग को आप झेल नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले आपका इंटरेस्ट देखो कि आपका इंटरेस्ट किस में है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर इंटरेस्ट ना सर जॉब अपॉर्चुनिटी को देख के आ रही है कि सही मायने में क्या जॉब अपॉर्चुनिटी है भी कि नहीं। तो पहले कुछ चीज़ों पे मैं एकदम बोलते हैं क्लियर कट पहले बात कर लूँ कि आपको प्रीफर क्या करना है। अगर आप जॉब अपॉर्चुनिटी मतलब ये जो ब्रांच और कॉलेजेस की हम बात करते हैं तो वो किस बेसिस पे डिसाइड होता है, पहले मैं वो फैक्टर डिस्कस करना चाहूंगा, फिर आगे आपको एक जो बोलते हैं कि फेयर जो रिजल्ट रहेगा कि भाई क्या आपको चूज करना चाहिए उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले क्या सर्च करता है कि स्टूडेंट क्या चेक कर रहा है, क्या वो क्या देखना चाह रहा है। तो अगर मैं एक बात करूं तो अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो सबसे पहले आप क्या देख रहे हो, आप देख रहे हो जॉब अपॉर्चुनिटीज। यार अगर मैं इंजीनियरिंग कॉलेज कहीं पर भी एक्स वाई जेड कॉलेज में जा रहा हूं, अच्छा कॉलेज है बुरा कॉलेज है, एक्स वाई जेड ब्रांच है, वहां से निकलने के बाद मुझे जॉब की कितनी अपॉर्चुनिटीज है। देखो क्या हुआ था कि जो कोरोना का पीरियड आया था उस पीरियड में सीएस और IT का इतना ज्यादा बोलते ना कि क्रेज क्रिएट हुआ कि अभी तक उस क्रेज खत्म नहीं हुआ है, कि अभी भी लोग सीएस IT के पीछे भाग रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अदर फील्ड में भी आप देखेंगे तो बिल्डिंगें लगातार बन रही हैं, मतलब सिविल इंजीनियर्स की डिमांड है, गाड़ियां लगातार बन रही है, मैकेनिकल इंजीनियर्स की डिमांड है, केमिकल्स में लगातार काम हो रहा है, पेट्रोलियम इंडस्ट्री के अंदर लगातार काम हो रहा है, तो केमिकल इंजीनियर्स की डिमांड है। ठीक है, आप समझ सकते हो कि इस समय जो इंटरनेट की दुनिया है कितने तेजी से चल रही है, हम धीरे धीरे फाइव जी से सिक्स जी की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन का कितना डिमांड हो सकता है आगे जाकर भी, यहाँ पर एक टच में आप जो है कि पूरा का पूरा सिस्टम कंट्रोल करने वाले हैं। तो मतलब ये सारी चीजें ना सिर्फ और सिर्फ सी एस I T से रिलेटेड नहीं है, ये सारी चीजें अलग अलग फील्ड से आती हैं, अलग अलग ब्रांचेस में है। आपको अपना ब्रांच सेलेक्ट करना होगा एज पर your convenience कि मेरे माइंड में क्या चल रहा है, इसलिए नहीं कि मेरा दोस्त क्या ले रहा है।
पहले आप ये समझो कि आप किसी भी फील्ड में होगे, अगर आप उसमें एक्सेल हो, उसमें मास्टर हो, तो आपको जॉब मिलने वाली है। और अगर आप टॉप ब्रांच में हो लेकिन अगर आप उसमें अच्छा नहीं कर पा रहे हो, बड़ी मुश्किल से पास हो रहे हो, बच्चा वहां पर आपको स्ट्रगल रहेगा ही रहेगा। तो सबसे पहला, अगर आप जॉब अपॉर्चुनिटी देख रहे हो, आपको लग रहा है कि सर मैं जॉब ओरिएंटेड बात करना चाहता हूं, मैं बात करना चाहता हूं कि जब मैं डिग्री लेकर निकलूं तो मुझे मार्केट में जॉब मिलनी चाहिए, तो मैं आपको बोलूंगा कि आप ब्रांच को प्रीफर करना, कॉलेजेस को प्रीफर नहीं करेंगे तो भी चलेगा। सर प्लेसमेंट का क्या? अच्छा याद रखो हमेशा कि जो प्लेसमेंट होता है ना, उसमें आपको नो डाउट कुछ सर्टन स्टार्टिंग में ही आपका रिजल्ट आया नहीं है तभी आपके हाथ में जॉब होती है। बट अगर आप एक अच्छे इंजीनियर बन के निकलोगे, अगर आप अच्छे कंटेंट के साथ निकलोगे, तो शायद पहली बार आपको थोड़ी तकलीफ हो सकती है। रिजल्ट लेके कहीं पर इंटरव्यू दे रहे हो, सिलेक्शन नहीं हो रहा है, इंटरव्यू में क्रैक नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, ऐसे दो चार जगह भटकोगे, लेकिन एक बार जो आपको एंट्री मिल जाएगी, भले ही वो आठ हज़ार का पेमेंट हो, दस हज़ार का हो, बारह पंद्रह हज़ार की जॉब मिले, बस वो पहला जो बोलते हैं ना कि जो पहला जो स्ट्राइक रहता है, जैसे क्रिकेट में जब खेलने प्लेयर उतरता है तो स्टार्टिंग का जो दो तीन ओवर अगर वो फेस कर लेता है, उसके बाद अगर वो जम गया तो फिर भाई टेंशन खत्म। वैसे यहां पर होने वाला है कि स्टार्टिंग का जो फेज रहेगा कॉलेज से निकलने के बाद, वो आपको थोड़ा बहुत स्ट्रगल वाला हो सकता है, ठीक है, जहां पर दो चार कंपनी आपको शायद रिजेक्ट कर दे, लेकिन उसके बाद जब आप एक बार कहीं पर भी चले जाएंगे और एक बार आपने जॉब में एंट्री कर लिया तो भाई आपका रिजल्ट कोई नहीं पूछने वाला है। फिर जब आप नेक्स्ट जगह जाएंगे तो आपको सिर्फ ये पूछेंगे कि आपका एक्सपीरियंस कितना है, कहाँ से काम करके आ रहे हो, वहां पर कितना मिलता था। और इंजीनियर्स की सबसे खास बात होती है कि भाई जब वो जॉब को स्विच करते हैं उनका इंक्रीमेंट बहुत तेजी से बढ़ता है। मतलब हार्डली आप तीन चार साल पांच साल के अंदर आप देखेंगे कि प्लेसमेंट वाले बच्चे से आप ज्यादा कमा रहे होंगे। मतलब ये होता है ब्रांच का पावर। अगर आपने सही ब्रांच सेलेक्ट कर लिया, ब्रांच का मतलब ये नहीं कि सीएस और IT ही है या मैकेनिकल ही है या केमिकल ही है, ब्रांच वो होना चाहिए जिसमें आपको इंटरेस्ट है और आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये ब्रांच मेरे लिए है क्योंकि ये इसमें मैं कुछ कर सकता हूँ, ठीक है। हर जगह पे है, आप जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें देख रहे हैं, बड़े बड़े ब्रिज देख रहे हैं, लगातार सड़कें बन रही हैं, ये सीएस वाले नहीं बना रहे हैं भाई, IT वाले नहीं बना रहे हैं, ये बना रहे होंगे सिविल वाले बना रहे होंगे, मैकेनिकल वाले इसके ऊपर काम कर रहे होंगे, जो गाड़ियां मोटर चल रही हैं। तो आपको अपना ब्रांच सेलेक्ट करना है। ब्रांच का प्रेफरेंस किस बेस पे लेना है? जॉब अपॉर्चुनिटी के बेस पे लेना है। बट सर कॉलेज का क्या? तो कॉलेज कब सेलेक्ट करना होगा? अगर आपको लग रहा है, अगर आपको लग रहा है कि यार जॉब तो मैं कहीं ना कहीं कर ही लूंगा, इंजीनियरिंग कॉलेज से निकलूंगा तो जॉब मुझे मिल ही जाएगी, अगर ये एटीट्यूड आपके अंदर है, मैं पढ़ूंगा तो बाय डिफॉल्ट मुझे जॉब मिल जाएगी। मुझे चाहिए पर्सनल डेवलपमेंट, मतलब मेरा ओवरऑल डेवलपमेंट होना चाहिए, क्योंकि मैं क्लास ट्वेल्थ तक इतना शाय था, इतना बोलते ना कि एकदम इंट्रोवर्ट था, मतलब किसी से बात नहीं करना, किसी लड़की से बात करने के लिए बोले तो पैर कांपने लगे, ठीक है, मतलब इतना ज्यादा आप इंट्रोवर्ट थे कि पर्सनल डेवलपमेंट हुआ ही नहीं कुछ। और जूनियर कॉलेज में ऐसा होता भी है, किसी ने अगर बोल दिया, माइक थमा दिया, भाई गाना गा के बता ना, हाथ कांपने लगते हैं, ठीक है। किसी पार्ट कहीं नाटक में पार्टिसिपेट करना, किसी ने आपका नाम दे दिया तो आप मतलब पूरी जान लगा देते हो कि मेरा नाम कट जाए वहां से, ठीक है। मतलब अगर आप इस तरह के पर्सन हो और आपको लग रहा है कि मुझे ये चीजें अपने आप से निकालनी है, तो बच्चा तब आपको कॉलेज पे प्रीफर करना है। और कॉलेज जितना अच्छा होता है उतना ज़्यादा वहाँ पर एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी होती है, उतने सारे वहाँ पर जितने भी बड़े बड़े कॉलेजेस होते हैं उसकी खास बात क्या होती है, प्लेसमेंट तो होता ही है, लेकिन साथ में उनमें एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, जिससे कि वो डेवलपमेंट आता है बच्चे के अंदर, वो स्लोली ग्रो करता है, वो दिखता नहीं है, वो दिखता नहीं है। कोई फेस्टिवल हो रहा है, कोई कोई कल्चरल इवेंट हो रहा है, कहीं पर पार्टिसिपेट किया जा रहा है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में जो तीसरा फैक्टर है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब आप कॉलेज को प्रीफर करेंगे, पीयर ग्रुप। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अच्छे कॉलेज में रहेंगे तो अच्छे परसेंटाइल वाले बच्चे वहां जाएंगे, थॉट प्रोसेस आपका उस तरह का रहेगा जिस तरह का लोग सोच रहे हैं, जिस तरह के इंटेलिजेंट बच्चे सोच रहे हैं, आप ये समझ सकते हैं। आपका थॉट प्रोसेस अगर आपको लग रहा है कि सर आ, ऐसे कॉलेज में आप आए हो जहां पर थॉट प्रोसेस बहुत अच्छा नहीं है, आ, पढ़ाई तो बहुत अच्छी हो रही है लेकिन वहां के जो बच्चे हैं कहीं ना कहीं कम परसेंटेज वाले हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि सर यहाँ पर पीयर ग्रुप में अच्छा नहीं बन पाएगा, तो ऐसे केसेस में आप कॉलेज को प्रीफर कर सकते हो, भले ही आपका ब्रांच कोई और भी होने दो। अब ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड हो रहा है कि आप किसको प्रीफर कर रहे हैं। अगर आपको लग रहा है कि सर मुझे जॉब अपॉर्चुनिटीज देखना है, मुझे देखना है कि भाई अच्छी जॉब मिलनी चाहिए, मेरा पसंदीदा अगर मेरा ब्रांच मिल जाए, कॉलेज कोई भी रहने दो, तो बच्चा मैं आपको सेलेक्ट करूंगा कि आप ब्रांच को ही सिलेक्ट करना, भले ही कॉलेज कोई भी होने दो। क्योंकि होता क्या है कि एट द एंड इंडिया की अगर मैं बात करूं तो एट द एंड बच्चा आपको आपके काम में माहिर होना है। नो डाउट पर्सनल डेवलपमेंट जरूरी भी है, क्योंकि बहुत सारे इंजीनियर्स आप जाकर देखेंगे आगे यूपीएससी का एग्जाम देने वाले हैं। आप में से बहुत लोग होंगे जो आगे यूपीएससी के लिए ट्राई करेंगे, एमपीएससी के लिए ट्राई करेंगे, और वहां पर चाहिए होता है पर्सनल डेवलपमेंट। वहां पर आप वो वो नेचर नहीं दिखा सकते कि डिसीजन आपका फास्ट होना चाहिए, ठीक है, वहां पर बात करने का तरीका आपका एकदम क्लियर कट होना चाहिए। तो वो सब चीज़ें इंजीनियर्स के अंदर पाई जाती हैं। जब वो अच्छे कॉलेज से निकलते हैं तो वहां पर वो चीज़ें ऑटोमेटिक जो है ग्रूमिंग होती है, डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है। तो एज अ स्टूडेंट मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आप जॉब अपॉर्चुनिटी देख रहे हो, आप प्लेसमेंट देख रहे हो, आपको लग रहा है कि सर मुझे अच्छे पैकेज चाहिए, तो भाई आप ब्रांच को जरूर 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 प्रीफर करो, क्योंकि अगर आपका पसंदीदा ब्रांच नहीं रहेगा तो आगे थोड़ी सी तकलीफ रहेगी। और आपको लग रहा है कि सर ब्रांच कोई भी होने दो, कॉलेज एक नंबर वाला होना चाहिए मुझे, तो फिर आप कॉलेज ले सकते हो, ठीक है। तो अपना डिसीजन बना के रखो। रही बात जॉब की, सर क्या जॉब मार्केट में, तो बच्चा मैं आपको बता दूं कि हर फील्ड में जॉब है। मैं जैसे बताया कि हर फील्ड में जॉब है, आप किसी भी फील्ड में जाओ, आने वाले दिनों में आप ट्रस्ट नहीं करेंगे, इतने ज्यादा जॉब के ऑप्शंस मिलेंगे, लेकिन ऑडियंस भी तो उतनी है। बहुत लोग सर जॉब नहीं मिलते, इंजीनियर्स खाली बैठे हुए हैं। बच्चा ये कहने की बात है, वो इंजीनियर्स खाली बैठे होते हैं जिनको काम करना ही नहीं है। मेरे भाई आज एक बीएससी आईटी का पास हुआ लड़का भी मेरे खुद के बोलते हैं ना कि एकदम खास रिलेशन में कह सकते हैं कि उसको ट्वेल्थ में कुछ 45 46 आया था, बीएससी आईटी किया था उसने, रेगुलर आईटी फील्ड से किया था, और अभी आज वो अच्छा खासा कमा रहा है।
तो सिर्फ आईटी की बात नहीं कर रहा हूं, किसी भी फील्ड में अब डिप्लोमा करके भी बहुत सारे बच्चे मैकेनिकल में, ठीक है, सिविल में जाते हैं और अच्छे खासे वो एक बार आपको एक्सपीरियंस मैटर करता है ओवरऑल। तो जैसे ही समय के साथ आप आगे बढ़ोगे एक्सपीरियंस मैटर करेगा। स्टार्टिंग में जो होता है ना, पहली बारी मेरे को जॉब लग जाए, उसके लिए कॉलेज इंपॉर्टेंट होता है। कॉलेज इन द सेंस वहां पर इंपॉर्टेंट होता है कि प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट होता है, यार पहली बारी लग जाए तो अच्छा रहे। बट इसका मतलब ये नहीं कि प्लेसमेंट के चक्कर में आप अपना ब्रांच को ही मार डालो कि यार मुझे तो करना था सी एस I T, but मेरे को सी एस I T मिला नहीं तो मैंने टॉप कॉलेज में मैंने सिविल ले लिया, अब सिविल में मुझे कुछ मजा ही नहीं आ रहा है, मुझे तो प्रोग्रामिंग में मजा आता था, मुझे तो गेमिंग बनाने में मजा आता था, मुझे तो ऐप बनाने में मजा आता था। तो इसलिए ब्रांच से कॉम्प्रोमाइज बहुत सोच समझ के करना। कॉलेज थोड़ा सा लो लेवल का होगा, एक बार चल सकता है, अगर आपका मन पसंदीदा ब्रांच नहीं मिला तो ये रिग्रेट जो है ना बच्चा जिंदगी भर रह जाता है कि यार मैं उस ब्रांच में हो सकता था या वो मैं कर सकता था, लेकिन उस टाइम पर मुझे मौका नहीं मिला। मौके मिलते हैं, आपको कॉलेज से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, चॉइस आपकी रहेगी। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत क्लियर आइडिया दिया होगा कि क्या आपको सेलेक्ट करना है। ब्रांच मतलब आपके माइंड में होनी चाहिए कि यार मुझे मेरा ब्रांच मिलना चाहिए। और अगर कॉलेज की बात कर रहे हैं तो ब्रांच कोई भी होने दो, बट कॉलेज अगर आपको लेना है टॉप वाला तो फिर आप कॉलेज के लिए जा सकते हो। ठीक है, मिलते हैं ऐसे खूबसूरत से डिस्कशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय।